सुप्रभात बच्चों, आज के वीडियो में हम पाठ Aadminama के प्रश्न उत्तरों की चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं प्रश्नोत्तर। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क, पहले छंद में कवि की दृष्टि आदमी के किन किन रूपों का बखान करती है, क्रम से लिखिए। इसका उत्तर है, पहले छंद में कवि ने भाग्य और परिस्थिति के अनुरूप आदमी के निम्नलिखित रूपों का बखान किया है। आदमी ही बादशाह कहलाता है तो इसके विपरीत कोई आदमी दीनहीन फकीर भी कहलाता है। कोई आदमी ही धन संपत्ति संपन्न मालदार कहलाता है तो दूसरी ओर कोई आदमी कमजोर कहलाता है। स्वादिष्ट व्यंजनों का भोग लगाने वाला भी आदमी ही होता है तो सूखी रोटियां चबाने वाला भी आदमी ही होता है। प्रश्न ख, चारों छंदों में कवि ने आदमी के सकारात्मक और नकारात्मक रूपों को परस्पर किन किन रूपों में रखा है, अपने शब्दों में स्पष्ट कीजिए। इसका उत्तर है, चारों छंदों में कवि ने आदमी के सकारात्मक और नकारात्मक रूपों को तुलनात्मक रूप में प्रस्तुत किया है। कवि के अनुसार आदमी ही बादशाह होता है तो आदमी ही भिखारी, दरिद्र और दीनहीन प्राणी होता है। आदमी ही दौलतमंद अमीर होता है तो आदमी ही कमजोर भी होता है। स्वादिष्ट भोजन ग्रहण करने वाला भी आदमी ही होता है और सूखी रोटियां भी आदमी ही चबाता है। मस्जिद बनाने वाला, नमाज पढ़ने वाला, कुरान शरीफ का अर्थ बताने वाला भी आदमी ही होता है। इमाम और नमाजियों की जूतियां चुराने वाला और उन पर नजर रखने वाला भी आदमी ही होता है। लोगों पर जान न्यौछावर करने वाला और लोगों को तलवार के घाट उतारने वाला भी आदमी ही होता है। दूसरों की पगड़ी उतारकर उन्हें अपमानित करने वाला और दूसरों की पुकार सुनकर सहायता के लिए दौड़ने वाला भी आदमी ही होता है। आदमी ही शरीफ और आदमी ही तुच्छ कहलाता है। आदमी ही पीर और आदमी ही शिष्य भी होता है। अच्छा आचरण करने वाला भी आदमी और बुरा आचरण करने वाला भी आदमी ही होता है। इस प्रकार आदमी ही अपने कार्यों, आचरण और व्यवहार से अच्छा तथा बुरा आदमी कहलाता है। ग, Aadminama शीर्षक कविता के इन अंशों को पढ़कर आपके मन में मनुष्य के प्रति क्या धारणा बनती है? इसका उत्तर है, Aadminama शीर्षक कविता के इन छंदों को पढ़कर मनुष्य के बारे में यह धारणा बनती है कि अच्छाइयाँ और बुराइयाँ मनुष्य के आचरण में ही देखी जा सकती हैं। इस दुनिया में मनुष्य ही अच्छे से अच्छा कार्य करता है और बुरे से बुरा कार्य भी मनुष्य ही करता है। कभी उसका भाग्य, उसकी परिस्थितियाँ उसे बादशाह बना देती हैं तो कभी किसी की परिस्थितियाँ उसे गरीब और दीन दरिद्र बना देती हैं। कभी वह मस्जिद का निर्माण कर, नमाज पढ़कर, कुरान शरीफ का अर्थ बताकर समाज में सम्मान पाता है तो कभी आदमी ही मस्जिद में आने वालों की जूतियाँ चुराकर, दंडित होकर, दूसरों की पगड़ी उतारकर उन्हें अपमानित करते हुए स्वयं भी अपमानित होता है। कभी आदमी किसी की सहायता के लिए अपने प्राण तक न्यौछावर कर देता है तो कभी <coughs> किसी को तलवार के घाट उतार देता है। इस प्रकार अच्छाइयाँ और बुराइयाँ मनुष्य के स्वभाव में निहित होती हैं। आदमी के कार्य, आचरण तथा व्यवहार ही उसके अच्छे अथवा बुरे होने का मापदंड है। इस कविता का कौन सा भाग आपको सबसे अच्छा लगा और क्यों? बच्चों, इसका उत्तर आप लोगों को अपनी पसंद के अनुसार लिखना है, क्योंकि सभी की पसंद अलग अलग हो सकती है। सभी बच्चों को कविता की एक ही पंक्ति पसंद आए, ये ज़रूरी नहीं है। ऐसे मुझे इस कविता की निम्नलिखित पंक्तियाँ बड़ी प्रभावशाली लगी। नियमित नियमित जो खा रहा है सो है वो भी आदमी, टुकड़े चबा रहा है सो है वो भी आदमी। इस पंक्ति के द्वारा कवि ने बड़े ही स्वाभाविक ढंग से भाग्य और परिस्थिति से घिरी अमीरी और गरीबी का चित्रण किया है। समाज का यह रूप सर्वत्र दिखाई देता है। कुछ लोग जीवन में स्वादिष्ट भोजन का आनंद उठाते हैं तो कुछ लोग सूखी रोटियाँ चबाकर ही तसल्ली कर लेते हैं। उन्हें कभी स्वादिष्ट पौष्टिक भोजन नहीं मिलता है। गरीबी और अमीरी को जताने के लिए इतना स्वाभाविक उदाहरण अन्य कहीं नहीं दिखता है। अगला प्रश्न है, इसीलिए मुझे ये पंक्तियाँ अच्छी लगी। अगला प्रश्न है, आदमी की प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए।
आदमी की प्रवृत्तियाँ उसके स्वभाव के अनुसार अलग अलग होती हैं। बादशाह की प्रवृत्ति अपने सल्तनत की खुशहाली बनाए रखने की होती है। गरीब, दीन दरिद्र और धन संपत्ति प्राप्त करना चाहता है। कुछ लोग धार्मिक स्थलों के निर्माण में जुटे रहते हैं तो कुछ नमाज़ पढ़ने और कुरान शरीफ का अर्थ समझाने में लगे रहते हैं। कुछ दूसरों की पुकार सुनकर मदद के लिए हाथ आगे बढ़ाते हैं तो कुछ दूसरों की सेवा करते हुए अपने प्राण तक न्यौछावर कर देते हैं। कुछ संत और पीर बनकर समाज सेवा करते हैं तो कुछ शिष्य बनकर उनके उपदेशों का पालन करते हैं। कुछ लोगों की प्रवृत्ति चोरी करने, हिंसा, हत्या, दूसरों का अपमान और लड़ाई झगड़ा करने की होती है। वे दूसरों की जूतियाँ चुराने, भरी सभा में दूसरों को अपमानित करने तथा किसी को मौत के घाट उतारने तक में संकोच नहीं करते हैं। प्रश्न दो, निम्नलिखित अंशों की व्याख्या कीजिए। बच्चों, मैं आपको इस कविता का भावार्थ पीडीएफ के रूप में सेंड कर रही हूँ। आप वहाँ से इस, इस प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। निम्नलिखित में अभिव्यक्त व्यंग को स्पष्ट कीजिए। पहला पढ़, तीसरा प्रश्न है ये, तीसरे का क, पढ़ते हैं आदमी ही कुरान और नमाजियाँ और आदमी ही उनकी चुराते हैं जूतियाँ, जो उनको ताड़ता है सो है वो भी आदमी। इसका उत्तर है, इन पंक्तियों के द्वारा कवि ने सरल ढंग से मानव स्वभाव की भिन्नता पर करारा व्यंग किया है। कवि कहते हैं कि जहाँ एक मनुष्य के आचरण व व्यवहार की अच्छाई कुरान शरीफ पढ़ने और नमाज अदा करने के रूप में दिखाई देती है, वहीं दूसरी ओर पवित्र धार्मिक लोगों की मस्जिद के बाहर रखी जूतियाँ चुराने का नीच कार्य भी लोग ही करते हैं। जो लोग चोरी करने वाले पर नज़र रखते हैं, उन्हें ऐसा करने से रोकते हैं, वे भी आदमी ही होते हैं। कहने का अर्थ है कि कुछ लोग बुराई में रुचि लेते हैं तो कुछ लोग चोरी चकारी में रुचि लेते हैं। कुछ लोग धर्म कर्म और अच्छे कार्यों में रुचि लेते हैं तो कुछ लोग सामाजिक अनुशासन बनाए रखना चाहते हैं। मानव स्वभाव की यही भिन्नता कवि के व्यंग का आधार है। अगला, पगड़ी भी आदमी की उतारे है आदमी, चिल्ला के आदमी को पुकारे है आदमी, और सुन के दौड़ता है सो है वो भी आदमी। इन पंक्तियों में शायर नज़ीर अकबराबादी जी ने हँसी ठिठोली करते हुए मानव स्वभाव की भिन्नता पर व्यंग किया है।
आदमी की परिस्थिति के अनुसार उसके स्वभाव में भिन्नता आ जाती है। कभी कभी वह स्वयं दूसरों को अपमानित करता है और कभी वह स्वयं संकट में फंसकर दूसरों को अपनी सहायता के लिए बुलाता है। कभी वह स्वयं दूसरों की पुकार सुनकर उसकी सहायता के लिए दौड़ पड़ता है। कवि का व्यंग मनुष्य के विपरीत व्यवहार करने की प्रवृत्ति की ओर है। कहने का अर्थ है कि अच्छाइयाँ भी मनुष्य के आचरण में ही होती हैं और बुराइयाँ भी उसी के आचरण में होती हैं। यह तो आदमी की प्रवृत्ति, आचरण, व्यवहार और तात्कालिक परिस्थितियों पर निर्भर करता है कि वह कब कैसा व्यवहार करेगा। प्रश्न चार, नीचे लिखे शब्दों का उच्चारण कीजिए और समझिए कि किस प्रकार नुक्ते के कारण उनमें अर्थ का परिवर्तन आया है। राज, ज के नीचे नुक्ता है। राज का अर्थ होता है रहस्य। राज यानी शासन। फन, फ के नीचे नुक्ता है। इस फन का अर्थ होता है कौशल। फन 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 का अर्थ होता है सांप का मुंह। जरा जरा यानी थोड़ा। जरा यानी बुढ़ापा। फलक फलक यानी आकाश। फलक फलक यानी लकड़ी का तख्ता। ज ज और फ से युक्त दो दो शब्दों को और लिखिए। ज से जमीन, मजदूर, फ से फतेह, फरमाइश। निम्नलिखित मुहावरों का प्रयोग वाक्यों में कीजिए। टुकड़े चबाना, इस इससे हम क्या वाक्य बनाएंगे? दूसरों के टुकड़े चबाने से अच्छा है कि तुम मेहनत मजदूरी करो। ख, पगड़ी उतारना। ऐसा शर्मनाक काम करके तुमने अपने पिता की पगड़ी उतार दी। मुरीद होना। जब से मैंने श्री श्री रविशंकर जी का प्रवचन सुना, मैं उनकी मुरीद हो गई। जान वारना। वीर सैनिकों ने देश की सुरक्षा के लिए अपनी जान वार दी। तेग मारना। चंद्रगुप्त ने तेग मारकर अपने शत्रु का काम तमाम कर दिया। बच्चों, मैं इन मुहावरों का अर्थ आपको पहले बता चुकी हूँ। टुकड़े चबाना यानी सूखी रोटी के टुकड़ों पर गुजर बसर करना।
पगड़ी उतारना यानी इज्जत उतारना, अपमानित करना। मुरीद होना यानी किसी के कायल होना, किसी के प्रशंसक होना। जान वारना यानी सब कुछ न्यौछावर कर देना। तेग मारना यानी तलवार मारना। तो बच्चों, आप भावार्थ की सहायता से प्रश्नों के उत्तर आसानी से लिख सकते हैं। भावार्थ को आप सुंदर अक्षरों में अपनी कॉपी में लिखेंगे और प्रश्नों के उत्तर भी लिखेंगे। शब्दार्थ, भावार्थ और प्रश्नों के उत्तर। धन्यवाद। सुप्रभात बच्चों, आज के वीडियो में हम पाठ Aadminama के प्रश्न उत्तरों की चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं प्रश्नोत्तर। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के।